अगर की कलह सिर्फ आपको ही असांत नहीं करती आपके पडोशियों को भी असांत करती है साश्त्र कहते हैं कि जिस घर में कलह होती है उस घर की तरक्की रुख जाती है उस घर में बीमारी और जितना दुर्भाग है और दुर्भाग से जुड़ी हुई जितनी नकारात्मक शक्तियां है सब उस घर में प्रवेश कर जाती है और न सिर्फ उस घर में प्रवेश करती है बलकि आसपास के जो मकान है वातावरण है पडोशियों को भी आकस्मिक रूप से दुरघटनाओं का सामना करना पड़ता ह है या हानी का सामना करना पड़ता है बैनों भाईयों घर की शानती के लिए प्रते घर के मुख्या को यह जरूरी है कि पूर्ण मासी के दिन हो सके तो यह प्रियोग कर ले करना क्या है आसपास कहीं कदंब का बरच्छो हो वहां से एक डंठल लेकर के आनी है जिसमें साथ सब्सक्रें पत्ते लगे हुए हो पूर्ण मासी के दिन यह ले कर करके घर में लाकर के उसको गंगा जल से धुल करके रोली चंदन करके धूप बत्ती दिखाते हुए उसको अपने पूजा इस्थल में रख लें, पूजा इस्थल में उसको सम्मान रख दें, हो सके तो कोई आसन भी छा करके पीले रंग के कपड़े का, इस डंठल को रख लीजिए और हर पूर्ण मासी को, ये पुराना वाला जो पत्ते सहित डंठल है, इसको किसी पेल की जल पर या बहते जल में प्रभाहित कर दें और इसकी जगह फिर एक नया पत्ते डंठल ले करके रखें, कटम का ये पत्ते समेत जो डंठल है, ये घर में सांती बहाल करता है, छोटी छोटी बातों पे गुसा हो करके लड़ना जगड़ना, ये बिल्कुल ठीक हो जाता है, और इस को आप करके देखें, इस वर आपकी देखें,